Chandrayaan 3 को लेकर एक बहुत बड़ी खबर निकलकर यह आ रही है कि Chandrayaan 3 ने कर दिया ऐसा जो आज तक कोई देश नहीं कर पाया। Chandrayaan 3 की लैंडिंग को लेकर उड़ गए हैं पूरी दुनिया के होश। Chandrayaan 3 ने भेजा एक बड़ा मैसेज जिसको सुनकर हो गई पूरी दुनिया हैरान। मैं Chandrayaan 3 अपनी मंजिल पर पहुंच गया हूं, यह सुनकर पूरी दुनिया के होश उड़ गए। इसरो की तरफ से भी आया एक मैसेज। इसरो ने कहा, यह पिछले कई सालों की मेहनत का नतीजा है और हमने Chandrayaan 3 के लिए 4 साल दिन और रात कड़ी मेहनत की और हमने Chandrayaan 2 के लिए भी बहुत मेहनत की थी। Chandrayaan 2 की असफलता से हमने काफी कुछ सीखने को मिला और हमने Chandrayaan 3 की लैंडिंग के लिए कई प्रयोग किए और जिसका फल आज हमें मिला है। और इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने दावा किया, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर मानव बस्ती बसाने की क्षमता है, इसी वजह से यहां विक्रम को उतारने का निर्णय लिया। सोमनाथ ने बताया कि हम चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के बेहद निकट है, यह लैंडर से 70 डिग्री पर है। इस क्षेत्र में कई खासियतें हैं। बुधवार की शाम छह बजकर चार मिनट पर Chandrayaan 3 की चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग कराई और इस सॉफ्ट लैंडिंग को देखकर पूरा देश खुशी से झूम उठा। इसरो ने साउथ पोल पर ही लैंडिंग क्यों कराई? क्या कारण है साउथ पोल पर लैंडिंग कराने का, जहां आज तक कोई देश नहीं पहुंच पाया? जी हम आपको बता दें, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्र मिशन को उतारना पिछले कुछ समय से दुनिया भर के अंतरिक्ष एजेंसियों की दिलचस्पी बना हुआ है। अंतरिक्ष वैज्ञानिकों का मानना है कि चंद्रमा पर इतने गहरे गड्ढे हैं जहां अरबों वर्षों से सूरज की रोशनी नहीं पहुंची है। इन क्षेत्रों में तापमान आश्चर्यजनक रूप से माइनस टू डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। यहाँ चंद्रमा की सतह को गर्म करने वाला कोई वातावरण नहीं है। चंद्रमा की इस पूरी तरह अज्ञात दुनिया में किसी भी इंसान ने कदम नहीं रखा है। नासा की माने तो चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव रहस्य विज्ञान और उत्सुकता से भरा है। Chandrayaan 3 का विक्रम रोवर चंद्रमा के जिस जगह पर लैंड कर रहा है वह स्थान भूमध्य रेखा के आसपास उस स्थान से बहुत दूर है जहां अमेरिकी मिशन अपोलो लैंड हुआ था। इसरो से पहले रूस का चंद्र मिशन लूना 25 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करने वाला था, लेकिन 20 अगस्त को वह चंद्रमा पर हादसे का शिकार हो गया और मिशन फेल हो गया। भारत की 2026 तक चंद्रमा के अंधेरे वाले क्षेत्रों का पता लगाने के लिए जापान के साथ एक joint lunar polar exploration LUPEX mission की भी योजना है। चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव वैज्ञानिकों को खोज के लिए इतना क्यों आकर्षित कर रहा है? वैज्ञानिकों का मानना है कि इसकी बड़ी वजह पानी है।
अंतरिक्ष विशेषज्ञों का कहना है कि दक्षिणी ध्रुव पर बर्फ के रूप में पानी अधिक है, जो एक कीमती संसाधन है। विशेषज्ञों की माने तो चंद्रमा के ध्रुव बहुत समान हैं। दोनों में ऊंचे भूभाग और ऊबड़-खाबड़ जगहें हैं, जिनमें बड़े क्षतिग्रस्त क्रेटर और छोटे ताजे क्रेटर हैं। Chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग कराकर इसरो ने दुनिया को झुककर सलाम करने के लिए मजबूर कर दिया है। इसकी सफलता का इसरो की टीम और चेयरमैन एस सोमनाथ को जाता है। आइए जानते हैं इनकी क्वालिफिकेशन। इसरो ने चंद्रमा के साउथ पोल पर अपना Chandrayaan 3 उतारकर वो कारनामा कर दिखाया है जो दुनिया का बड़े से बड़ा देश अब तक नहीं कर सका है। अभी हाल ही में रूस ने भारत के Chandrayaan से पहले अपना स्पेस मिशन लूना 25 उतारने की कोशिश की थी, लेकिन वो चांद की सतह पर उतरने से पहले ही क्रैश हो गया। बता दें कि चांद के दक्षिणी हिस्से में अभी तक भारत के अलावा कोई देश नहीं पहुंच सका है। इस सफलता का श्रेय हमारे देश की स्पेस एजेंसी इसरो को जाता है, साथ ही उनका भी जो इसरो का नेतृत्व कर रहे हैं। इसरो के इस हीरो ने इस Chandrayaan 3 मिशन में अहम रोल निभाया है। इनका नाम डॉ एस सोमनाथ है। एस सोमनाथ इसरो के चेयरमैन सचिव है।